So hello guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty bank nifty के ऊपर। कल के लिए हमारे क्या व्यूज़ रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे nifty bank nifty के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। साथ ही साथ आपको मेरे चैनल के ऊपर स्टॉक एनालिसिस के ऊपर वीडियोस मिलते रहेंगे, एजुकेशनल वीडियोस मिलते रहेंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और वीडियो शुरू करने से पहले मुझे आप लोगों को एक और इम्पॉर्टेंट बात बतानी है। अगर आपने मेरे चैनल की मेंबरशिप अभी तक ज्वाइन नहीं की है तो जल्दी से कर लो। चैनल मेंबरशिप ज्वाइन करने के बाद आपको उसके एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलते हैं। यूट्यूब में मैंने थ्री थ्री मेंबरशिप के ऑप्शंस आपको प्रोवाइड किए हुए हैं। फर्स्ट मेंबरशिप के अंदर आपको स्टॉक एनालिसिस के ऊपर गाइडेंस मिलता है, आपको इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के बाय और सेल लेवल्स मिलते हैं, साथ ही साथ आपको नेक्स्ट आपकी जो क्वेरी होगी उसका अर्ली रिप्लाई मिलेगा। सेकेंड मेंबरशिप के अंदर आपको स्टॉक एनालिसिस के ऊपर गाइडेंस तो मिलता ही है, साथ ही साथ nifty bank nifty के लिए आपको एक्सपायरी के लिए एक स्ट्रैटेजी मिलती है। इन सबके साथ साथ आपको एजुकेशनल वीडियोस मिलते हैं, जैसे कि ऑप्शन चेन एनालिसिस के ऊपर, टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, कैंडल स्टिक पैटर्न के ऊपर आपको एक्स्ट्रा वीडियोस जो है वो वहाँ पे मिलते हैं। थर्ड मेंबरशिप के अंदर जैसे कि PLATINUM MEMBERSHIP है उसका नाम, तो उसमें आपको मेरा पर्सनल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट मिलता है, साथ ही साथ आपको 159 और 599 के बेनिफिट्स मिलते हैं। अलॉन्ग विद दिस आपको एवरी डे ट्रेडिंग के लिए nifty bank nifty के लिए बाय और सेल लेवल्स मिलते हैं, साथ ही साथ एक प्रीपेड चार्ट मिलता है जो कि मैं खुद आपको ड्रॉ करके देती हूँ एवरी डे मार्केट शुरू होने से पहले। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको चैनल मेंबरशिप के अंदर मिलते हैं। तो अगर आपको चैनल मेंबरशिप ज्वाइन करनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है। वही अगर आप देखोगे तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा JOIN BUTTON करके, तो वहाँ से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। और यूट्यूब के थ्रू अगर आप मेंबरशिप लेते हो तो आपको सिर्फ क्रेडिट कार्ड का ही यूज़ होना चाहिए, क्योंकि आपके पास क्रेडिट कार्ड ज़रूरी है, आप उसके अलावा कोई भी पेमेंट नहीं कर सकते हो। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है तो उसके लिए भी मैंने एक ऑप्शन निकाला हुआ है, तो ये सिर्फ PLATINUM MEMBERSHIP वालों के लिए है। अगर आपको PLATINUM MEMBERSHIP लेनी है तो आप डायरेक्टली क्यूआर कोड स्कैन करके मुझे पेमेंट भेज सकते हो। साथ ही मेल पे आपका पर्सनल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट और पेमेंट रिसिप्ट जो है वो मुझे भेज दो, मैं आपको मेरे पर्सनल व्हाट्सएप पे ऐड कर दूंगी। सो आई होप कि सारे डाउट्स क्लियर होंगे चैनल मेंबरशिप के अंदर। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो nifty के साथ। तो nifty की आज की क्लोजिंग कहाँ पे आई है, तो 15,811 के पास nifty आज बंद हुआ है।
तो nifty ने आज हमें 800 के ऊपर की क्लोजिंग दी है और दिन भर की बात करें तो हैवी फॉल के बाद भी nifty आज क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 700 और 800 के ऊपर बंद हुआ है। तो देखिए, मैंने पहले भी आपसे कहा हुआ है कि यहाँ से अगर आप अपसाइड के लिए टारगेट पूछोगे तो मेरा टारगेट फिक्स है 850 900 का लेवल। मार्केट जब यहाँ पे आएगा उसके बाद क्या करना है वो हम लोग बाद की बात सोचेंगे, लेकिन अभी इस मार्केट में हमारा अपसाइड के लिए जो टारगेट है वो 850 और 900 का लेवल ही रहेगा। और मैंने पहले भी आपसे कहा हुआ है कि देखिए, अगर nifty दिन भर में कितना भी गिरे, कितना भी हमें डाउनफॉल दिखाए, लेकिन अगर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 700 के ऊपर आके बंद हो रहा है, इसका मतलब nifty जो है वो हमें अपसाइड के मोमेंटम कंटिन्यू दिखाएगा। और कुछ ऐसा ही सिनेरियो हमें आज भी देखने को मिला। nifty ने फाइनली 700 के ऊपर क्लोजिंग देके ये साबित तो कर दिया है कि nifty के अंदर ये जो बुलिश मोमेंटम आया हुआ है ये कंटिन्यू रह सकता है और यहाँ पे हम लोग बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी जो है वो इंट्राडे में यूज कर सकते हैं। तो देखिए, फिलहाल मार्केट ने हमारे नो ट्रेड जोन के ऊपर क्लोजिंग दी है। मैंने पहले भी आपसे कहा हुआ है ये पूरा जोन नो ट्रेड जोन है, इससे हमें ब्रेकआउट मिलना इंपॉर्टेंट है, तभी हम लोग nifty का एक ट्रेंड जो है वो पता कर सकते हैं। कल एक इंडिसिसिव फॉर्मेशन करने के बाद nifty ने आज एक पॉजिटिव क्लोजिंग दी है, एक बुलिश कैंडल जो है वो फॉर्म की है। तो यहाँ से आगे की अगर बात करें तो यहाँ से आगे हमारा टारगेट 15,900 का लेवल ही रहेगा। जब तक nifty इस लेवल को पार नहीं करता है, आगे के लेवल्स हम लोग अभी डिस्कस नहीं करेंगे। अभी इस मार्केट के अंदर हमें क्या करना है, जब तक nifty क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 700 के ऊपर क्लोजिंग दे रहा है, हमें अपनी बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी जो है वो यहाँ पे इंटैक्ट रखनी है। वही ऑप्शन चेन डेटा अगर हम लोग देखें तो nifty का ऑप्शन चेन डेटा है मेरे सामने, तो कॉल साइड में सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है वो 16,000 के लेवल के ऊपर हमें बना हुआ दिखाई दे रहा है। और देखिए, मैंने पहले भी आपसे कहा है nifty के लिए अभी जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो इस जोन में है और nifty हमें यहाँ पे बढ़ता हुआ भी दिखाई दे सकता है। वही कॉल साइड में आज सबसे ज़्यादा हमें राइटिंग कहाँ पे दिखाई दे रही है, तो आज हाईएस्ट राइटिंग हुई है 16,200 के ऊपर। वही हमें यहाँ पे ऊपर के लेवल पे कॉन्ट्रैक्ट्स की एग्जिट भी हुई दिखाई दे रही है। तो फिलहाल nifty के लिए हडल जोन जो रहेगा वो ये लेवल रहेगा और जब तक ये पार नहीं होगा अपसाइड के हमें अभी कोई भी लेवल्स नहीं देखने हैं। अभी हमें क्या देखना है, nifty हमें यहाँ से 15,600 से लेके 16,000 के बीच में ट्रेड करता हुआ इस हफ्ते दिखाई दे सकता है।
और जब तक nifty क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 700 के ऊपर होल्ड हो रहा है, nifty का इस जोन में आने का चांस पक्का है। डाउन साइड की बात करें तो देखिए पुट साइड में सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो 15,000 के लेवल के ऊपर दिखाई दे रहा है। सेकेंड हाईएस्ट की बात करें तो सेकेंड हाईएस्ट 15,700 के ऊपर है। वही आज सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग कहाँ पे हुई है, तो आज सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हमें 15,700 के लेवल के ऊपर दिखाई दे रही है। तो देखिए मैंने पहले भी आपसे कहा है चार्ट के ऊपर कि 15,700 का लेवल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक nifty क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 15,700 के पार आके रुक जाता है, हमें nifty के अंदर अपना जो अपसाइड के लिए टारगेट है 15,900 का वो कंटिन्यू रखना है। हाँ, थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन होगा, इंट्राडे में थोड़ी बहुत गिरावट होगी, लेकिन क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 700 अगर nifty होल्ड हो रहा है तो nifty के अंदर ये जो बुलिश मोमेंटम है ये हम लोग आगे भी कंटिन्यू देख सकते हैं और यहाँ पे हम लोग बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी जो है वो यूज कर सकते हैं। तो ऑप्शन चेन डेटा एनालिसिस हमने कर लिया है, तो चलते हैं अभी चार्ट के ऊपर nifty 50 के। सो, अभी मेरे सामने nifty का one day candlestick pattern chart है और nifty की आज की अगर बात करें तो आज की ओपनिंग हुई थी 15,791 के पास, इंट्राडे लो था 15,606 का और वहां से nifty ने हमें अच्छी खासी रिकवरी दिखाई। फर्स्ट ऑफ ऑल 15,680 के सपोर्ट के ऊपर स्टेबल हो गया। मैंने आपको इंट्राडे में लाइव मार्केट में इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के जो लेवल्स है वो मैंने Telegram चैनल के ऊपर अपलोड कर दिए थे। तो अगर आपने मुझे Telegram के ऊपर अभी तक फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल की लिंक जो है वो आपको मिल जाएगी। तो Telegram के ऊपर भी मैं हमेशा लाइव मार्केट में इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स जो है वो अपडेट कर देती हूँ, तो वहाँ पे फॉलो कर लीजिए, आपको फ़ायदा ही होगा। तो वहाँ पे मैंने आपको कुछ लेवल्स जो थे वो इम्पोर्टेंट बता दिए थे, उसमें मैंने 680, अ, 750, 710 ये सारे लेवल्स वहाँ पे मेंशन किए थे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल nifty ने आज क्या किया, nifty ने 680 का लेवल अच्छे से होल्ड रखा और वहां से हमें एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाई। फर्स्ट ऑफ ऑल 710 पार किया, देन उसके बाद में 750 और 780 के ऊपर हमें एक जंप दिखाई और फाइनली क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 800 भी पार कर लिया। तो nifty सपोर्ट को रिस्पेक्ट करता हुआ हमें यहाँ पे दिखाई दिया और बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अगर आज आपने यूज की होती तो आपको यहाँ पे अच्छा खासा फायदा जो है वो nifty के अंदर मिल सकता था।
तो nifty की अगर यहाँ से बात करें तो nifty के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए 15,760 एंड 780 का सपोर्ट जोन। अगर nifty 760 और 780 के सपोर्ट जोन से नीचे फिसल जाता है या फिर इससे नीचे ट्रेड करने लगता है तो यहाँ से nifty हमें 15,710 एंड 15,660, 680 तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। सो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लेवल्स रहेंगे नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए। अपसाइड की बात करूं तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा यहाँ से, जो कि 52 वीक हाई था 15,835 का। अगर nifty इस लेवल के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो इंट्राडे में ही nifty हमें 15,880 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। सो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है nifty 50 के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी nifty के लिए हमने बात कर ली है, तो चलते हैं अभी bank nifty के ऊपर। तो 34,950 के पास bank nifty जो है वो आज बंद हुआ है। तो nifty बैंक ने 35,000 का लेवल जो है वो क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड नहीं रखा है और इस लेवल के नीचे ही nifty बैंक हमें ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। और मैंने जैसे आपसे कहा था पिछले वीडियो में कि अगर nifty बैंक यहाँ से 34,800 या फिर 700 से नीचे फिसलता है तो इंट्राडे में हम लोग nifty बैंक को 34,300, 350 तक गिरते हुए देख सकते हैं। और अगर ये करेक्शन की बात करें तो nifty बैंक हमें 34,000 और 33,500 तक का भी करेक्शन जो है वो दिखा सकता है बिफोर एनी अप मूव। तो ऑप्शन चेन डेटा अगर हम लोग देखें तो कॉल साइड में सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो 35,500 के ऊपर दिखाई दे रहा है। वही सबसे ज्यादा आज राइटिंग कहाँ पे हुई है तो आज हाईएस्ट राइटिंग जो है वो हमें 34,900, 35,000, 35,500 के ऊपर जो है वो दिखाई दे रही है। साथ ही साथ अपसाइड में हमें पोजीशंस जो है वो बिल्डअप होती हुई दिखाई दे रही है 36,500 के लेवल के ऊपर। तो यहाँ से अगर हम लोग बात करें तो before any up move Nifty bank हमें करेक्शन की तरफ बढ़ता हुआ जो है वो दिखाई दे सकता है अगर Nifty bank next trading session में इस लेवल के ऊपर सस्टेन नहीं हो जाता है तो। अगर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में इस लेवल से नीचे ही रहता है तो first of all Nifty bank हमें 34,000 तक का करेक्शन तो डेफिनेटली दिखाएगा। अगर वहां पे नहीं रुकता है तो 33,500 तक भी nifty बैंक गिर सकता है। अगर इस लेवल के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो यहाँ से हमें 35,500 के रेजिस्टेंस की तरफ nifty बैंक का एक मूव जो है वो दिखाई दे सकता है।
वही डाउन साइड की अगर बात करें तो सपोर्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट जो ओपन इंटरेस्ट हमें दिखाई दे रहा है वो दो लेवल्स के ऊपर दिखाई दे रहा है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो 34,500 के ऊपर है और सेकंड जो है वो 35,000 के ऊपर है। तो जैसे मैंने अभी आपसे कहा, अगर nifty बैंक 35,000 का लेवल पार नहीं करता है तो गिरावट बढ़ सकती है डाउन साइड के लिए। तो ऑप्शन चेन डेटा हमने देख लिया, चलते हैं चार्ट के ऊपर nifty बैंक के। सो, आज की ओपनिंग जो हुई थी 34,936 के पास हुई थी और वहां से nifty बैंक ने 34,374 का लो किया और उसके बाद में हमें एक अच्छी खासी रिकवरी bank nifty के अंदर भी आती हुई दिखाई दी और first of all nifty bank ने 34,500 को होल्ड रखा, उस लेवल को होल्ड रखा और वहां से हमें एक अच्छी खासी रिकवरी आती हुई दिखाई दी जो कि nifty बैंक ने वहां से 34,995 का हाई किया था, यानी कि 35,000 के आसपास ही nifty बैंक गया था और अभी क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 950 के पास जो है वो बंद हुआ है। तो यहाँ से आगे की बात करें तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स क्या रहेंगे, तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट रहेगा nifty बैंक के लिए वो रहेगा यहाँ से 34,850 का लेवल। अगर nifty बैंक 34,850 से नीचे फिसल जाता है या फिर इससे नीचे ट्रेड करते कर लेता है तो यहाँ से nifty बैंक हमें 34,610 एंड 34,350 तक गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। अपसाइड की बात करूँ तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस 35,080 का लेवल रहेगा, इसके बाद में नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा 35,210 और 35,480 का लेवल। ये nifty बैंक के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स है जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। सो, अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना, वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.